Hello everyone, welcome to my channel Dr Riddhi's physio rehab and diet care. तो आज हम बात करेंगे heel pain, एड़ी के दर्द की। तो एड़ी के दर्द की एक सबसे आसान असरदार आपको एक ट्रिक बताने वाली हूँ, जिसको आप यूज़ करेंगे तो जो आपको बहुत, बहुत लोग ऐसे होते हैं जो सुबह उठते ही सबसे पहले उनको अगर पैर नीचे रखना है ज़मीन पे तो बहुत शार्प शूटिंग पेन होता है एड़ी में। तो अगर आप ये ट्रिक अपनाएंगे तो आपको इसका हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा और आपका जो पेन है वो धीरे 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 पूरा ख़त्म हो जाएगा। तो आ, पहले हम ये जान लेते हैं कि एड़ी का दर्द planter Fascitis होता क्या है या क्यों होता है। तो हमारे एड़ी के जो नीचे जो सोल हो, होता है हमारा, उसके नीचे जो मसल होती है, जो फेशिया होता है, उसको हम बोलते हैं planter Fascitis. तो उसमें किसी भी वजह से inflammation हो जाता है, उसकी वजह से आपको पेन होता है, स्वेलिंग होती है, इसलिए इसको heel pain भी बोल सकते हैं, planter Fascitis भी बोल सकते हैं। और इन लोगों को सबसे ज़्यादा दर्द होता है जब ये सुबह सो के उठते हैं। उठने के बाद जब फर्स्ट आपको स्टेप ज़मीन पे रखनी है तब बहुत तेज़ पेन होता है, ऐसा लगता है कि हम बिल्कुल चल ही नहीं पाएंगे। तो उसके लिए एक बिल्कुल आसान सी ट्रिक है, इसको आप अगर डेली अप्लाई करेंगे तो बिल्कुल आपको पेन में रिलीफ मिलेगा। तो इसकी एक सबसे आसान सी ट्रिक है जो है bottle Icing. आपको bottle के साथ एक्सरसाइज भी करनी है जिससे कि Icing प्लस एक्सरसाइज होगी। bottle Icing इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि इसमें bottle में हमने आइस जमा रखी है, पानी भर के इसको फ्रीज़र में रख के इसको आइस जमा रखी है, तो ये bottle Icing हो गई। और साथ साथ आपको एक्सरसाइज भी करनी है क्योंकि heel pain में आप किसी भी से भी मिलेंगे, अगर आप ऑर्थोपेडिशियन के पास जाएंगे या physiotherapist के पास जाएंगे, सबसे पहले वो आपको Icing करने की सलाह देते हैं, पर उसको सही तरीके से करना बहुत ज़रूरी है। तो मैं आपको पूरी ये ट्रिक बताती हूँ कि हमको इसको कैसे करनी है। तो आइए शुरू करते हैं। तो हम शुरू करते हैं bottle Icing. उसके लिए हमें एक नीचे रबर की मेट बिछा लेनी है ताकि आपकी जो bottle है वो आ, स्लिप ना हो। आप bottle में पानी भर के रखना है आपको और उसको फ्रीज़र में रखना है चार से पाँच घंटे, जिससे वो पूरा बर्फ़ जम जाए। अब जैसे मेरे राइट लेग में पेन है, राइट एड़ी में पेन है, तो मुझे इसको एड़ी को यहाँ टिकाना है इस तरीके से। अब पहले मैं थोड़ा पीछे करूँगी। जब हम पीछे करेंगे तो आपको ये उंगलियों को पूरा कर्ल कर लेना है और जब आप इसको आगे ले जाएंगे तो आपको उंगलियों को पूरा खोलना है। लाइक ये मैंने कर्ल किया, फिर इसको हम खोलेंगे लाइक this. Then थोड़ा सा जब भी आप bottle Icing करें तो आ, सबसे फर्स्ट में शुरू करने से पहले एड़ी से थोड़ा सा उसको नीचे की ओर प्रेशर देना है, क्योंकि एड़ी की जो हमारी मसल्स होती है बहुत मोटी होती है, तो आपको वो आइस पहले फील होनी चाहिए। लाइक मैंने इसको फील कराया, now this, और जब हम इसको खोलेंगे तो ये हम स्ट्रेच करेंगे। ये बात ध्यान रखने वाली है कि नीचे कोई रबर मेट या कुछ बिछा ले जिससे कि ये जो bottle है वो स्लिप ना हो। दूसरी बात, जब आप पीछे करेंगे तो आपकी पूरी जो फिंगर्स है वो कर्ल होनी चाहिए उस पर, और जब आप खोलेंगे तो ये पूरा स्ट्रेच होनी चाहिए। तो ये जो मूवमेंट है ये कर्ल और स्ट्रेच के साथ साथ Icing भी हो रही है, आपकी एक्सरसाइज भी हो रही है। तो इससे आपको बहुत जल्दी जो पेन है उसके बहुत जल्दी रिजल्ट मिलेंगे। आपका पेन कम होगा, आपकी स्वेलिंग कम होगी, आपका इन्फ्लामेशन जो planter Fascitis है वो जिसका इन्फ्लामेशन हो चुका है वो कम होगा। तो ये हमारी होती है bottle Icing. तो देखा हम आपने हमने कैसे bottle से बिल्कुल इजीली हमने एक्सरसाइज भी करी, प्लस हमने साथ में Icing भी करी। इसका दोनों को साथ में करने से बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है। आ, करते टाइम सिर्फ इस बात का ध्यान रखना है कि आप सिटिंग पोजीशन में हो और जब भी आप ये एक्सरसाइज शुरू करें तो आगे थोड़ा सा लीन डाउन हो जाए ताकि आपकी जो एड़ी है, आपका जो पंजा है वो इजीली उस bottle पे हम रख सकें। और उसके बाद जैसे मैंने बताया आपको कि आगे ले जाना है, पीछे मूव करना है, पीछे करते टाइम उंगलियों को कर्ल कर लेना है, आगे करते टाइम आपको स्ट्रेच करना है। तो ये सिंपल सी टेक्निक है, इसको heel pain वाले सब लोग यूज़ करके देखिए और जल्दी से मेरे साथ रिजल्ट शेयर करिए कि आपको इससे कितना बेनिफिट हुआ है। और अगर आपको ये वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो please like, share and channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।